Newton's formula. Newton ने लगभग सभी फील्ड में physics के काफ़ी ज़्यादा काम किया था। तो उन्होंने कॉनकेव मिरर या मिरर्स के केस में, स्फेरिकल मिरर्स के केस में उन्होंने एनालाइज किया कि इमेज का डिस्टेंस और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस और फोकस से उनका रिलेशन क्या है। तो अभी तक जो हम फॉर्मूला पढ़ते थे, हम फॉर्मूला क्या पढ़ते हैं, 1 by v plus 1 by u is equal to 1 by f। लेकिन उन्होंने इस टर्म में उसको एक्सप्लेन नहीं किया। उन्होंने बोला कि फोकस से जितना डिस्टेंस है हम तो उस हिसाब से देखेंगे। तो यहाँ पर हम एक पर्टिकुलर केस लेते हैं कॉनकेव मिरर के लिए, हम अगर मान लो डिस्कस कर रहे हैं तो यहाँ पर अगर हमारी ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में है तो पहली बात तो हमारा ये हो जाता है पॉजिटिव डायरेक्शन। तो यहाँ पर मैं डायरेक्शन मार्क कर देता हूँ, ये है हमारा पॉजिटिव डायरेक्शन। अब बताओ मुझे u की वैल्यू क्या हो जाएगी। अच्छा, यहाँ पर लाइन से सॉल्व करना शुरू करते हैं। 1 बाय we को हम लिख सकते हैं, 1 बाय we को हम लिख सकते हैं, यहाँ से f की वैल्यू आ जाएगी। फोकल लेंथ को हम सिर्फ f लिखेंगे, प्लस माइनस की बात नहीं करेंगे अभी। F plus Y मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर ना, 1 अपॉन f plus y। सिर्फ फोकल लेंथ के मैग्नीट्यूड की बात करें, यहाँ पर हम सिर्फ डिस्टेंसेस की बात करें, डायरेक्शन को यूज़ हमें नहीं करना है, है ना। प्लस 1 अपॉन यहाँ पर इस लेंथ को क्या बोलोगे आप, 1 अपॉन you को, ये हो जाएगा x plus f। यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ यहाँ, नहीं तो आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा। This distance is f। Okay, तो ये हमारा फॉर्मूला हो जाता है f plus x is equal to 1 divided by f। F की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इस डायरेक्शन में हमारे पास f है, उसका डिस्टेंस f। अच्छा, यहाँ पे अभी हमने सिर्फ मैग्नीट्यूड ऑफ लेंथ लिखा है, है ना, सिर्फ मैग्नीट्यूड ऑफ लेंथ लिखा है, लेकिन हमारा ये जो फॉर्मूला है इसमें हमने लेंथ तो लिख दी, लेकिन सबका साइन कन्वेंशन लगाना पड़ेगा। ये वाला फॉर्मूला तो साइन कन्वेंशन के हिसाब से चलता है, तो इन सभी में साइन कन्वेंशन लगाओगे तो आप देखोगे सारी की सारी वैल्यूज इस तरफ आ रही हैं, सब के सब नेगेटिव हो जाएंगे, माइनस माइनस माइनस, और फिर सारे के सारे माइनस होंगे तो सारे के सारे कैंसिल आउट भी हो जाएंगे। ओके, हम लिख सकते हैं 1 अपॉन एफ प्लस वाई, इसको दूसरी तरफ ले जाओ, 1 upon f minus 1 upon f plus x। इसमें एलसीएम लेते हैं, 1 upon f plus y is equal to f plus x minus f divide by f into f plus x। यहाँ पर देखो आप चीज़ें कैंसिल आउट हो जाती है थोड़ी सी, ये और ये कट जाते हैं। मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ, f square plus f x is equal to x f plus x y। यहाँ पर फिर से हमारी चीज़ें कुछ कैंसिल हो जाती हैं, एफ एक्स और एफ एक्स यहाँ से कट जाता है, हमारे पास वैल्यू क्या जाती है, हम लिख सकते हैं f square is equal to x y। ये हो गया हमारा Newton's formula for spherical mirrors.
इसमें हम सिर्फ डिस्टेंस की बात करते हैं कि फोकस से डिस्टेंस कितना था, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस और इमेज का डिस्टेंस, तो हमारे पास एक इस तरीके का रिलेशन आ जाता है। लेकिन ये उतना काम का नहीं है हमारा फॉर्मूला, क्यों? क्योंकि इसमें साइन कन्वेंशन का यूज़ नहीं कर रहे और एफ का स्क्वायर हो गया है, तो अगर <laughs> आप साइन कन्वेंशन लगाना भी चाहोगे इसमें तो नहीं लगा पाओगे, क्योंकि फोकस की वैल्यू आप नेगेटिव लो या पॉजिटिव लो, जैसे ही आप स्क्वायर कर देते हो तो वो वैल्यू पॉजिटिव आ जाती है, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगी। इसका वाइड स्प्रेड यूज़ नहीं हो सकता, लेकिन इस पर कुछ छोटे छोटे MCQs बन सकते हैं, तो इसलिए बस पता होना चाहिए। मेरे साथ physics लाइव पढ़ोगे तो आ जाओ बॉम्ब physics पे, जिसकी क्लासेस आप यहाँ एक्सेस कर सकते हो bit.ly/bombphysics। Physics को फोड़ देंगे। सारी की सारी लाइव क्लासेस एब्सोल्युटली free है। कहाँ होती हैं live classes? Unacademy learning app पर, जहाँ पर आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो। और वैसे वहाँ पे बहुत सारे फायदे हैं। इंडिया के सभी top educators Unacademy learning app पे पढ़ाते हैं। वहाँ पे डेली लाइव क्लासेस होती है, हर महीने नए नए बैच लॉन्च होते हैं। आपका गोल चाहे जो भी हो, iiitjee, neet, cbse foundation, आप प्लस या आइकॉनिक Subscription के साथ अपनी एग्जाम प्रिपरेशन को एक लेवल अप कर सकते हो। और प्लस या आइकॉनिक Subscription लेने के लिए आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हो vikrant, जिससे आपको मिलता है स्पेशल डिस्काउंट। तो आज ही अपनी Unacademy लर्निंग ऐप भी डाउनलोड करो मोबाइल में और अपना पहले free प्लान अनलॉक करो मेरा कोड vikrant यूज़ करके, और फिर ले लो अपना प्लस या आइकॉनिक Subscription. मिलते हैं लाइव Unacademy लर्निंग ऐप पे।